Hello everyone, welcome to the online session of AZAD HIGH SCHOOL. आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ की रियल इंग्लिश का चैप्टर नंबर टेन, जो कि एक पोयम है। इसका नाम है Wishes, यानी कि इच्छाएँ। आइए पोएम को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Said the first little chick with a queer little squeak, I wish I could find a fat little worm. Chick क्या होता है? मुर्गी का बच्चा। तो जो मुर्गी का पहला बच्चा होता है वो थोड़ा सा चिल्लाते हुए, अपनी छोटी सी आवाज़ निकालते हुए, हिलता हुआ, विगल करता हुआ कहता है कि मैं, मेरी ये इच्छा है कि मुझे एक मोटा कीड़ा मिल जाता। Said the next little chick with a sharp little squeal, I wish I could find some nice yellow meal. और जो दूसरा मुर्गी का बच्चा होता है वो क्या कहता है, थोड़ा सा चीखता हुआ अपनी जो सैड लिटिल वॉइस होती है उसमें बोलता है कि मैं ये चाहता हूँ, मेरी ये इच्छा है कि मुझे एक नाइस येलो कलर का कोई खाना मिल जाए। Said the third little chick with a small sigh of grief, I wish I could find a little green leaf. और तीसरा जो मुर्गी का बच्चा होता है वो क्या कहता है, वो थोड़ा सा हताश होके निराशा भरी आह लेके बोलता है कि मैं ये चाहता हूँ, मेरी ये इच्छा है कि मुझे एक छोटा सा पत्ता मिल जाए। See here said the hen. अब उनकी जो माँ होती है मुर्गी, वो क्या कहती है, यहाँ देखो। From the near garden patch, जो बगल में एक गार्डन होता है वहाँ पे एक छोटा सा उसने पैच बनाया होता है, वहाँ पे बोलती है कि यहाँ आके देखो। If you want any breakfast just come here and scratch. अब वो उन तीनों को क्या कहती है कि अगर तुम्हें खाना चाहिए, नाश्ता चाहिए तो आओ यहाँ और खोदना स्टार्ट करो। तो ये है हमारी पोएम। इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हमें सोचना नहीं है, हमें इच्छा जो हम चाहते हैं करते हैं उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। ठीक है, बैठे बैठे तो हमारे पास कुछ आने वाला नहीं है। तो जो मुर्गी की माँ होती है वो उन्हें क्या कहती है कि आओ थोड़ी मेहनत करो, यहाँ पे थोड़ा स्क्रैच करो और अपने लिए खाना ढूंढो। ठीक है, सोचने से या विश मांगने से क्या होगा, अपनी विश को पूरा करने के लिए आपको कोई कदम तो उठाना पड़ेगा ना। तो यही इस पोएम की थीम थी। आइए अब करते हैं इसके comprehension. A one, complete the following sentences in your own words. Number one, the first chick wished that it could find a fat little worm.
Number two, the second chick was looking for some nice yellow meal. Number three, the third chick wanted a little green leaf. Number four, the hen said that if the chickens wanted any breakfast, they should scratch the garden patch. A2. Are the following statement true or false? Rewrite the false ones correctly. यहाँ पे आपको ट्रू और फॉल्स बताना है और जो गलत होंगे उसको आपने सही करके लिखना भी है। तो आइए देखते हैं number one, the second chick made a funny movement with its body. तो ये है फॉल्स, इसको आप ठीक करके लिखेंगे it made a sharp little squeal. Number two, the hen wished for a fat worm. तो ये भी फॉल्स है, इसको आप ठीक करके लिखेंगे she wanted the chicks to scratch the garden patch for their breakfast. Number three, the third chick wanted some yellow meal. तो इसको आप ठीक करके लिखेंगे, ये गलत है, it wanted a little green leaf. Number four, the second chick whispered softly that it wanted some meal. तो ये भी फॉल्स है, इस पे आप लिखेंगे it squealed sharply. Number fifth, the mother wanted the chicks to rest before they eat. तो ये भी फॉल्स है, यहाँ आप लिखेंगे she wanted them to learn to scratch. Number six, the hen was looking for food for their chicks. तो ये है true. Number seven, the hen wanted the chicks to look for their own food because she did not want them to be dependent on her और अदर्स। तो ये भी है true. Number eight, the third chick was unhappy because it could not find a leaf. तो ये है फॉल्स, यहाँ आप लिखेंगे the chick was unhappy. Okay, अब है आगे साउंड और प्रोनाउंसिएशंस। यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जिनकी जो साउंड है वो क्या है, सेम। ठीक है, तो यही देखते हुए हमें अपने आगे की जो है एक्सरसाइज करेंगे। Write the following words in the correct row of the table below. यहाँ पे आपको टेबल दिया गया है। फर्स्ट में आपने जो वर्ड्स हैं जिनकी कॉन्सोनेंट की साउंड आती है वो लिखनी है और उसमें आएंगे आपके pipe, deer, mode, silk, pop. Second में है words beginning with two consonant sound, जिसमें दो कॉन्सोनेंट की साउंड एक साथ आती हो, तो इसमें वर्ड आपके आएंगे clean, plot, snow, twilight, trip, globe, creep, scold, tweet, smile.
और थर्ड में है कि ऐसे वर्ड लिखने हैं जिनकी बिगनिंग में तीन कॉन्सोनेंट की साउंड आए, तो वो आपके होंगे street, spleen, screw, squeeze, strike. Okay, तो यहाँ पे आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you very much and have a nice day.